नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल Guru Charan में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, pandit pradeep mishra ji एक कथाकार है जिन्होंने शिव महापुराण की कथा के द्वारा सभी के जीवन को तार दिया है, सभी को मंदिरों से जोड़ दे दिया है। लोग मंदिर जाना ही भूल गए थे, उन्होंने फिर से सभी में श्रद्धा और भक्ति का संचार किया है। अक्सर जब भी हम किसी कार्य के बारे में सोचते हैं और जब सोच के करते हैं तो वो असफल हो जाता है, जिससे हमारी उम्मीद टूट जाती है। Shri shiv mahapuran की katha में ऐसे कई उपाय हैं जिसको अपनाने से आपके कोई कार्य असफल नहीं होंगे। pandit pradeep mishra ji ने ऐसे ही कुछ उपाय अपने यूट्यूब चैनल पर बताए हैं। अगर उन्हें अपना लिया तो आपके कोई कार्य असफल नहीं होंगे। आप जिंदगी में हमेशा सफल रहेंगे और प्रसिद्धि पाएंगे। ऐसे कई उपाय उन्होंने बताए हैं जिसे अगर हम श्रद्धा के साथ करें तो हमें सफलता जरूर मिलेगी। और आज हम ऐसे ही उपाय लेकर आए हैं आपके लिए, जिनको करने से आपके जीवन में भी सुंदरता और शांति आ जाएगी। हमारे हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ का बहुत ही विशेष महत्व होता है और इसे शास्त्रों में देव वृक्ष कहा गया है। विशेष दिन और शुभ तिथियों पर पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है और अनुष्ठान में भी पीपल के पत्तों का उपयोग किया जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार पीपल के पेड़ में देवी देवता वास करते हैं, इसीलिए इसका उपयोग धार्मिक कार्यों में किया जाता है। अपने घर में पीपल का पेड़ लगाना बहुत शुभ मान जाता है। घर में पीपल का पेड़ लगाने से घर के सदस्यों की उम्र बढ़ती है। दीपावली के दिन रात को सात अट्ठाईस से नौ अट्ठाईस बजे के बीच में पीपल के पेड़ में पांच सरसों के तेल और दो शुद्ध घी के चौमुखी दीप लगाने से घर में लक्ष्मी की वृद्धि होती है। इस समय पर पीपल के पेड़ में कुबेर का वास रहता है। अमावस्या की चौदस को पीपल के इक्कीस पत्तों की तोरण बनाकर बांध लो। अमावस्या को निकालकर घर के पीछे वाले हिस्से में रख दो। एकम वाले दिन चौराहे पर कच्चा दूध चढ़ाकर डाल दो, घर में शांति आती है। भगवान भोलेनाथ महादेव देवों के देव हैं। शंकर जी अपने भक्तों पर सब कुछ लुटा देते हैं। बस आवश्यकता है सच्चे मन से भोलेनाथ की आराधना करना और उन्हें दिल से याद करने की। दुनिया में ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका निदान न हो सके। हर समस्या का निदान भगवान शंकर जी के पास है। अत आप भगवान शंकर जी पर भरोसा और सच्ची श्रद्धा के साथ इन उपायों को करें, निश्चित लाभ होगा। pandit pradeep mishra ji के शिवरात्रि के upay. यदि पैसा नहीं टिक रहा हो तो शिवरात्रि को रात बारह बजे धतूरा शंकर जी को चढ़ाकर हनुमान जी की तीन परिक्रमा करें। फिर उस धतूरे को लेकर हनुमान जी को चढ़ाएं और फिर उसे लाल कपड़े में बांधकर घर की चौखट पर बांध दे। कुंदकेश्वर महादेव को सबसे ज्यादा कोई चीज चढ़ती है तो वो है सफेद पुष्प। कुंदकेश्वर महादेव को सफेद पुष्प चढ़ता है।
अगर आप किसी कामना से शंकर जी की आराधना कर रहे हैं या आप शिवरात्रि पर व्रत कर रहे हैं तो आप प्रयास करना एक कामना करके शंकर जी के शिवलिंग और जलधारी का शाम को प्रदोष के समय पर शिवरात्रि के दिन सफेद पुष्प की पंखुड़ियों से शिव का श्रृंगार करना प्रारंभ कर देना। जिस मंदिर में कोई नहीं जाए उस मंदिर में जाकर आप श्रृंगार करिए। फिर आप एक महीने बाद जब दूसरी शिवरात्रि आए तब याद रखना कि जो आपने श्रृंगार किया उसका लाभ क्या हुआ। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।